कांग्रेस नेता Shashi Tharoor के ट्वीट से Hijab को लेकर नया बवाल अब शुरू हो गया है। Hijab विवाद पर Shashi Tharoor ने पाकिस्तानी एजेंट के एक ट्वीट को रिट्वीट किया, जिस पर कुवैत में भारतीय दूतावास ने Shashi Tharoor को करारा जवाब दिया। आपको दिखाते हैं आखिर पूरा विवाद दरअसल है क्या। एक पाकिस्तानी एजेंट ने ट्वीट किया था और उसी ट्वीट को Shashi Tharoor ने रिट्वीट किया। शक्तिशाली कुवैती सांसदों के एक समूह ने सरकार से मांग की है कि कुवैत में भारत की सत्तारूढ़ बीजेपी के किसी भी सदस्य के प्रवेश पर तत्काल प्रतिबंध लगाया जाए। हम मुस्लिम लड़कियों को सार्वजनिक रूप से प्रताड़ित होते हुए नहीं देख सकते हैं। उम्मा के एकजुट होने का समय है। ये वो ट्वीट है जिसे कांग्रेस के नेता Shashi Tharoor ने रिट्वीट करते हुए लिखा। घरेलू क्रियाओं के अंतर्राष्ट्रीय प्रभाव होते हैं। मैं भारत में बढ़ते इस्लामोफोबिया और इसकी निंदा करने के लिए प्रधानमंत्री की अनिच्छा के बारे में खाड़ी के दोस्तों से उनकी निराशा के बारे में सुनता हूं। इसके खिलाफ निर्णायक कार्रवाई की तो बात ही छोड़िए। हमें भारत पसंद है, लेकिन हमारे लिए अपने दोस्त बनाना इतना कठिन मत बनाओ। Shashi Tharoor के इस ट्वीट पर कुवैत स्थित भारतीय दूतावास ने करारा जवाब देते हुए लिखा, भारतीय संसद के एक माननीय सदस्य को एक पाकिस्तानी एजेंट के भारत विरोधी ट्वीट को रिट्वीट करते हुए देखकर दुख होता है, जिसे उसकी भारत विरोधी गतिविधियों के लिए शांति का राजदूत पुरस्कार मिला था। हमें ऐसे भारत विरोधी तत्वों को प्रोत्साहित नहीं करना चाहिए। भारतीय दूतावास के ट्वीट पर Shashi Tharoor ने एक और ट्वीट करते हुए लिखा, मैं इस व्यक्ति का समर्थन नहीं करता जिसके बारे में मैंने कभी नहीं सुना था, लेकिन मैं उसके द्वारा व्यक्त की गई भावना के बारे में चिंतित हूं। मैं भारत सरकार से आग्रह करता हूं कि ऐसे भारत विरोधी तत्वों को यहां कदाचार करके बारूद ना दें।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।